Pranati IAS में आप सबका हार्दिक स्वागत है। मैं Kumar Utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूँ hill station of Bihar. Bihar में जो हिल स्टेशन है वह बहुत महत्वपूर्ण है, केवल उसको प्रचारित और प्रसारित करने की ज़रूरत है। हम सबको भी और सरकार के तरफ से भी इस पर ध्यान देना चाहिए और इसको और भी तवज्जो मिलनी चाहिए, तो निश्चित ही यह राष्ट्रीय ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हिल हो सकते हैं। आइए मैं शुरू कर रहा हूँ Ramshila hill. Ramshila hill which is situated at Gaya, it is situated south east side of Gaya. यह गया के आपको दक्षिणी और पूर्वी क्षेत्रों में यह अवस्थित है और यहाँ पर यह सबसे बड़ी घटना है कि भगवान राम, लॉर्ड राम यहाँ पर पिंडदान देने के लिए इसी पहाड़ पर, इसी हिल पर आए हुए थे, इसी पहाड़ी पर आए हुए थे, इसलिए इसको रामशिला हिल कहा जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसके टॉप पर, इसके आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं यह रामशिला हिल जो है south east side of Gaya में है, अवस्थित है। इसको आप लोग एकदम नज़दीक से देख रहे होंगे कि यह जो है आपका, ये जो आप देख रहे हैं टॉप पर, यह जो टॉप है, इस टॉप पर आप देख रहे हैं कि आपको दो टेंपल है, एक रामेश्वरा है, दूसरा जिसको हम पतालेश्वरा कहते हैं, ठीक है ना। यह जो आपको दस सौ चौदह एडी में इसका स्थापना किया गया और इसी के सामने जो है हिंदू जो डिवोटी लोग हैं यहाँ पर अपना अपने पूर्वजों के आपको पिंडदान देते हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण जगह है, इसको हम रामशिला हिल कहते हैं। मैं रामशिला हिल के बाद आपको बताने जा रहा हूँ प्रेतशिला, जो आपको यह आपको दस किलोमीटर रामशिला से हटके है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर यह जो है प्रेतशिला आपका हिल है, यहाँ पर ब्रह्मकुंड है। यह जो ब्रह्मकुंड है यहीं पर भगवान राम इसमें स्नान करके और आपको आपको दिए थे, वह अपने पूर्वजों को पिंडदान किए थे। ब्रह्मकुंड में आपको जो आदमी एक बार डुबकी लगा करके अपने पूर्वजों को दान देते हैं वह आपको लोग कहा जाता है कि आपको स्वर्ग का उनको प्राप्ति होती है।
मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर बगल में आप देख रहे हैं अहिल्या बाई के द्वारा यह टेम्पल बनाया गया है। एकदम रॉक को कार्व करके, रॉक को खोद करके यह मंदिर बनाया गया है, जो बहुत अच्छा है। यहाँ पर लोग दर्शन करते हैं, वर्शिप करते हैं और आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। तो यह है आपका प्रेतशिला गया है का हिल है और यह archaic hill station of Bihar कहा जाता है। बहुत सुंदर है। यहाँ से आप चारों तरफ जो हरे भरे जो खेत खलिहान है, देखने में बहुत ही आनंद आपको आएगा। बहुत सुंदर है प्रेतशिला हिल। मैं आपको आगे बता रहा हूँ, यह गुरपा हिल है। गुरपा हिल जो है बहुत महत्वपूर्ण है। देख रहे हैं यह गुरपा हिल, चारों तरफ आपको पहाड़ी की वादियां हैं, आप देख रहे हैं। और यह गुरपा हिल कितना सुंदर और रोमांचित करने वाला है। शरीर में एक स्फुरन और ताजगी भर देता है। यहाँ पर एकदम टॉप पर, एकदम टॉप पर आप देख रहे हैं, आपका यहाँ पर देख रहे हैं गुरपा पीक पर ही यहाँ पर यह आपका जो बनाया गया है, यह आप देख रहे हैं कितना सुंदर और सुनौला है। इस पर मेडिटेशन करने में बहुत ही आनंद देता है। इस चित्र को मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ से आप देख रहे हैं यही चित्र का विस्तार रूप में हम आपको बता रहे हैं। यह वही जगह है जहाँ पर महाकश्यप, महाकश्यप आज भी वह समझिए मेडिटेशन कर रहे हैं। और आज भी इसलिए हम कह रहे हैं कि आने वाले भविष्य के जो बुद्ध थे, बुद्ध अपने को कह दिए थे कि हमारे मरने के बाद मैं फिर मैत्रेयी बुद्ध के रूप में धरती पर अवतरित होऊंगा। तो महाकश्यप जो थे आपको आज भी मैत्रेयी बुद्ध के लिए वह आपको मेडिटेशन कर रहे हैं कि वो आएंगे और पृथ्वी के जो अकल्याणकारी माहौल हो गया है उसको कल्याण करने के लिए फिर से आएंगे, जिसको हम मैत्रेयी बुद्धा कहते हैं। तो मैत्रेयी बुद्धा का आज भी प्रतीक्षा कर रहे हैं। यह महाकश्यप कौन थे इसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। महाकश्यप जो, जो है प्रथम बौद्ध संगति हुआ था, उस प्रथम बौद्ध संगति के यह आपको अध्यक्ष थे, इसको ध्यान रखिएगा। महाकश्यप प्रथम बुद्ध संगति के अध्यक्ष थे, इसको ध्यान में रखिएगा। सप्तपर्णी गुफा जो राजगीर में थे वहीं पर सम्मेलन हुआ था, महासम्मेलन हुआ था, उसके यह अध्यक्ष रहे। और यह जो है एक्चुअली यह कहाँ, यह गुरपा हिल है, यह गुरपा हिल गुरपा विलेज में अवस्थित है, गया में अवस्थित है, इसको ध्यान में रखिएगा। एक और है, इसका नाम बहुत फेमस रूप में लिया जाता है, कुकुता पादगिरी, कुकुता पादगिरी इसका एक अलग नाम है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं मेडिटेशन के लिए। चारों तरफ से आप देख रहे हैं, चारों तरफ से जो खुला खुला वातावरण है, पहाड़ी है, आपको उसके बाद हरे भरे पेड़ पौधे हैं, इससे चारों तरफ से हवा आती है। आप जाएंगे तो बहुत ही रोमांचकारी है और आपको मन मस्तिष्क को तरोताज़ा कर देगा। इसमें मेडिटेशन करने के लिए बहुत सुंदर स्थान है गुरपा पीक ऑफ गया। मैं एक और पीक पर ले जा रहा हूँ, एक और हिल स्टेशन है जिसको हम लोग प्राग बौद्धि कहते हैं। प्राग बौद्धि, प्राग बौद्धि का मतलब होता है कि बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुई, ठीक है, निरंजना नदी जो आजकल फल्गु नदी कहा जाता है, निरंजना नदी के किनारे जो उनको ज्ञान प्राप्ति हुई बौद्ध वृक्ष के नीचे, उससे पहले वह छः बरस छः बरस तक इसी हिल पर उन्होंने आपको आपको योग करते रहे, ध्यान करते रहे और इस छः वर्ष के मेडिटेशन के बाद उनको ज्ञान प्राप्त हुई। तो इसीलिए क्योंकि ज्ञान प्राप्ति से पहले का यह जगह है तो आपको उसको प्राग बोधि कहा जाता है। बोधि मीन्स होता है ज्ञान, ज्ञान प्राप्त करने वाले जो थे गौतम बुद्ध, उसको बोधि कहा जाता है और उससे पहले की जो स्थिति है उसको प्राग कहा जाता है। तो प्राग बोधि जो है यह हिल स्टेशन इसीलिए कहा जाता है। यह आपको आपको बता दे रहे हैं, यहाँ पर आपको कई चीज़ों का आपको यहाँ पर बनाया गया है, जैसे इनकी मूर्ति भी बनाई गई है, टेम्पल भी बनाया गया है। यहाँ पर एक दुंगेश्वरी जो देवी हैं उनकी भी मंदिर यहाँ पर अवस्थित है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। प्राग बोधि जो है आपको गया में अवस्थित है, इसको आप ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण है। खास यहाँ पर अगर थोड़ा सा और सुविधाओं को बढ़ा दिया जाए तो पूरे विश्व से आप जान ही रहे हैं, भारत के अलावे श्रीलंका, भूटान, नेपाल से लेकर करके आपको ताइवान से लेकर के चीन से लेकर के आपको Korea, South Korea, North Korea, ठीक है ना, थाईलैंड, वियतनाम से लेकर के आपको आप चले जाइए मंगोलिया से आगे आप और आगे बढ़ेंगे तो चीन तो है, जापान तक में बौद्ध भिक्षुओं की अपार संख्या है। लोग बौद्ध धर्म को अपनाने वाले बहुत सारे लोग हैं, वहाँ से यहाँ पर आ सकते हैं।
लेकिन यहाँ पर हरे भरे खेत खलिहान देख रहे हैं वृक्षों का, बहुत ही अच्छा है। केवल थोड़ा सा प्रचार प्रसार और थोड़ी सी ध्यान आ, सरकारी और गैर सरकारी हम लोगों को भी ध्यान देना चाहिए। आ, उसी के तहत इसको बनाया गया है और ख़ास करके bpsc, upsc, अन्य सातों पब्लिक सर्विस कमीशन में भी यह पूछा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको हम लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। आइए मैं आगे बढ़ता हूँ। ब्रह्मजूनी हिल गया में ही है। ब्रह्मजूनी हिल जो आपको यहाँ पर आपको देख रहे हैं, ब्रह्मजूनी हिल जो आपको दिखाई पड़ रहा है उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। यही ब्रह्मजूनी हिल पर यह महात्मा बुद्ध जो है ध्यानस्थ होकर के इनकी जो मूर्ति है बहुत सुंदर मूर्ति है। यह वही जगह है कि जहाँ पर इन्होंने फायर सरमन किया था। यहाँ पर उन्होंने एक हज़ार एक हज़ार प्राइस्ट को, बुद्ध के बौद्ध भिक्षुकों के एक हज़ार लोगों को उन्होंने ज्ञान की शिक्षा दिया था। यह इसलिए महत्वपूर्ण है। सारनाथ में सबसे पहला जो उन्होंने ज्ञान दिया था पंचवर्गीय ब्राह्मण को, वह सारनाथ कितना प्रसिद्ध हो गया। यहाँ पर तो एक हज़ार बौद्ध भिक्षुओं और ज्ञानी लोगों को उन्होंने दिया, और तो यह तो और भी प्रसिद्ध होना चाहिए। हम लोगों को और भी इसकी जानकारी अपने को देना चाहिए। हम लोगों को इस वीडियो को आप सबसे निवेदन करूंगा कि सभी लोग आप लोग इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। लाइक बटन पर ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि यह बिहार की अस्मिता और बिहार की गौरव की बात है। और यह परीक्षाओं में तो पूछे ही जाएंगे। bpsc में के लिए तो हॉट है, हॉट सब्जेक्ट है, इसको ध्यान में रखेंगे। एक हज़ार प्राइस को देने वाला जगह है ब्रह्मजूनी हिल कहलाता है। मैं आपको बता रहा हूँ इसी के आ, आपको आ, मैं एक चीज़ और बता दे रहा हूँ। एक हज़ार जो उन्होंने बौद्ध प्राइस लोगों को, बौद्ध भिक्षुओं लोगों को ज्ञान दिया था, प्रवचन दिया था, उस एक हज़ार स्टोन एक हज़ार लोगों को दिया था बौद्ध भिक्षुओं को, तो एक हज़ार स्टेप्स पार करके इस हिल पर आएंगे। कितना सुंदर तालमेल है कि एक हज़ार स्टेप्स पार करके आप वहाँ पहुँचेंगे और वहाँ पर जो है एक हज़ार बौद्ध भिक्षुओं को उन्होंने ज्ञान दिया था। कितना अच्छा है कि लगता है कि कोई आदमी एक हज़ार पार करके जाएगा तो निश्चित ही कुछ न कुछ ज्ञान प्राप्त होगी, क्योंकि बुद्ध का वहाँ आशीर्वाद भी है। मैं आपको बता रहा हूँ इसके आप एक और आप कर सकते हैं मेन थिंग्स यहाँ क्या है, तो लॉर्ड विष्णु का विष्णुपद में टेम्पल में भी दर्शन कर सकते हैं। यहाँ दो नैरो केव्स है, ब्रह्मयोनि है और मृत्यु योनि है, इसको भी आप दर्शन कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। जो अष्टाभुजा देवी और अदर गॉडेस का भी आप ब्लेसिंग ले सकते हैं इस जगह पर। तो बहुत ही अच्छा जगह है। महेर हिल है। महेर हिल जो है आपको बता देते हैं, गुरपा वैली पर जाने से पूर्व इन्होंने इसी हिल पर गौतम बुद्ध जो है आपको आराम किए थे। तो यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए। आपको एक बात बता देते हैं, क्योंकि यह बौद्ध का महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित यह महत्वपूर्ण जगह है, इसको कभी नहीं भूलिएगा। महेर हिल, महेर हिल जो है आपको जब गुरपा पीक पर जा रहे थे तो उससे पहले यहाँ आराम किए थे, ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। मैं आपको उसके बाद है बटेश्वर हिल है। बटेश्वर हिल, हिल जो है आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है, ये दिखाई पड़ रहा है, यहाँ दिखाई पड़ रहा है, यहाँ दिखाई पड़ रहा है। तो यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कई दृष्टिकोण से है। आइए बता देते हैं, यह बटेश्वर के भागलपुर का है। देख रहे हैं चारों तरफ पानी है, कितना सुंदर यह रमणीक जगह है, चारों तरफ पानी है। इस रॉक पर बटेश्वर के भागलपुर में अवस्थित है। यहाँ पर आपको पतालपुरी केव आप देख रहे हैं, जो भागलपुर से तेरह, तेरह किलोमीटर दूर जो है यह अवस्थित है, इसको ध्यान रखेंगे। यह आपको बटेश्वर केव को आप देख रहे हैं, यहाँ पर बटेश्वर केव है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप देख रहे हैं। यह सब केव है, यह केव है, यह केव है, यह केव है। आप देख रहे हैं यह कितना सुंदर है कि इसमें पहले आपको जितने भी योगी लोग होते थे, ऋषि महर्षि होते थे, यहाँ पर आकर के अपना योग साधना तपस्या करते थे। तो भागलपुर में अवस्थित है यह, छः किलोमीटर आपको यह शहर कुर्सेला से दूर है। महादेव शिव और विष्णु का यहाँ मंदिर है, तो इस दृष्टिकोण से भी आपको बहुत महत्वपूर्ण है, महादेव और विष्णु का मंदिर है। पतालपुरी जो यहाँ पर आपको देख रहे हैं, पतालपुरी के भागलपुर से तेरह kilometre north east of Kahalgaon में है, गंगा रिवर के साइड में इसका आपको ईस्ट की ओर खुलता है। यह भी और है कि एक तरफ गंगा नदी का है और दूसरे तरफ यह आपको पतालपुरी केव है। तो इसका मतलब है इस जगह पर बहुत ही ऋषि महर्षियों की अध्यात्म का सेंटर है। इससे पॉजिटिव सृजनात्मक सोच और सृजनात्मक बुद्धि, सृजनात्मक एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पर प्रवाहित होती है। जो भी जाएंगे उनको सृजनात्मक सोच में ज़रूर अभिवृद्धि होगी।
मैं नेक्स्ट आपको बताने जा रहा हूँ विश्व शांति। विश्व शांति स्तूप आप देख रहे हैं, यह विश्व शांति स्तूप है, बहुत महत्वपूर्ण है। आप ये इसको आप देख रहे हैं विश्व शांति स्तूप जो है वर्ल्ड पीस स्तूप राजगीर के में यह पाया जाता है। टॉप पर यह आपका है और इसके चारों तरफ एक इधर देख रहे हैं, इधर आपको दिखाई पड़ रहा है, एक इधर दिखाई पड़ रहा है, जस्ट इसके अपोजिट एक और है। चारों तरफ, चार तरफ से इसके बुद्ध का मंदिर भी है। इस, इस आपको स्तूपा में, शांति स्तूप में आपको एक नहीं सैकड़ों लोग यहाँ पर प्रार्थना करते हैं पूरे विश्व की शांति के लिए। और यह जो है आपको यह जानिए रत्नागिरी हिल राजगीर में है और इसको इसका इनिशिएटिव जो है इस पैगोडा के निर्माण जो शुरू हुआ 1969 में हुआ था और इसमें 1993 में जो अभी प्रेजेंट आपको फॉर्म देख रहे हैं, प्रेजेंट अभी जो दिखाई पड़ रहा है वह 1993 में बना। और इस तरह के विश्व में अस्सी, एट्टी, एट्टी आपको पीस पैगोडाज बने हैं। और यह जो है कौन लोग बनाए हैं तो न्यू बुद्धिस्ट ऑर्गेनाइजेशन निपोंजन मायोजी जो है इसको बनाए हैं। और आपको इसमें फूजी के द्वारा इंस्पायर्ड किए गए थे और इंस्पायर्ड करने वाले जो हैं महात्मा गांधी जो है, करमचंद्र महात्मा गांधी जो है, मोहनदास करमचंद्र गांधी के द्वारा इनके प्रेरणा मिला और उस प्रेरणा के तहत यह बनाया गया है। क्योंकि आप जान ही रहे हैं विश्व शांति के लिए इसको किया गया है, क्योंकि आप जान ही रहे हैं कि यहाँ पर आपको दो बम गिराए गए थे और उस दो बम, एटॉमिक बम गिराने से वहाँ पर काफ़ी परेशानी हुई थी। आज भी वहाँ पर विकलांग बच्चे पैदा होते हैं। हिरोशिमा और नागासाकी वह जगह है। तो इसलिए इन्होंने शांति के लिए 80 अभी तक पूरे विश्व में है, जिसमें हम लोगों के बिहार में या विश्व शांति स्तूप, वर्ल्ड पीस स्तूप बना है, जो हम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है। आप सबसे मेरा निवेदन है कि आप लोग लाइक शेयर करें। जय हिंद।